सभी को मेरा नमस्कार। चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे श्रमिक कार्ड के बारे में, जिसको हम लेबर कार्ड या मजदूर कार्ड भी बोलते हैं। और यह अपने India में सभी स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट द्वारा चलाया जाता है, जो आप वहाँ पे अपने स्टेट के पोर्टल पे जाके इसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश में हैं तो यहाँ पे आपको इस website पे जाने के लिए U P B O C W आपको टाइप करके सर्च करना होता है। तो आज हम आपको बता रहे हैं कि अगर इस स्कीम के अंतर्गत तेरह योजनाएँ संचालित की जाती हैं उत्तर प्रदेश में, अगर आपको इन योजनाओं का लाभ लेना है, श्रमिक कार्ड आप अगर आपके पास है तो आप किस तरीके से इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आपका कार्ड खो गया है, नहीं मिल रहा है, तो आप इस किस तरीके से इसको आधार कार्ड से अपने डाउनलोड करेंगे, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलिए हम बताते हैं किस तरीके से आपको श्रमिक कार्ड अपना, मजदूर कार्ड या लेबर कार्ड, तीनों एक ही है, तो इसको किस तरीके से हम डाउनलोड करेंगे अपने आधार कार्ड से, अपने मोबाइल से। इसमें आपका एक भी पैसा खर्च होने वाला नहीं है। और अगर आपका कार्ड खो गया है तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल बटन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि श्रमिक कार्ड से संबंधित या गवर्नमेंट स्कीम के अंतर्गत कोई भी योजना आता है तो मैं उस पर वीडियो बनाता हूं, तो आपको वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल जाए। तो आपको अपने मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं और यहाँ पे आपको सर्च करना है U P B O C W, इस तरीके से आपको लिख के सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सबसे ऊपर ही आपका इसका ऑफिशियल website यहाँ पे आ गया है, उत्तर प्रदेश श्रमिक विभाग का। तो आपको इस पर सिंपली कर देना है क्लिक। फिर आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको कई ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे चार ऑप्शन देखने को मिल रहा है। श्रमिक पंजीयन, अगर आपको पंजीयन करना है, नए श्रमिक का रजिस्ट्रेशन करना है तो यहाँ पे पंजीयन कर सकते हैं। और अगर आपको पंजीयन हो गया है, उसका नवीनीकरण करना है, क्योंकि इसमें जो श्रमिक कार्ड होता है उसका हर साल नवीनीकरण करना होता है, तो नवीनीकरण आप यहाँ करेंगे तभी आपको आगे योजनाओं का लाभ मिल पाएगा। और योजना का आवेदन करना है, जैसे इसमें शादी अनुदान के लिए या फिर बालिका विवाह के लिए या फिर आपका बच्चों को पढ़ाई के लिए या फिर एक्सीडेंटल बीमा के लिए, कुछ भी अगर इसमें योजना का आवेदन करना है तो आप यहाँ पे योजना का आवेदन कर सकते हैं। और श्रमिक सर्टिफिकेट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज हम श्रमिक सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के बारे में बताएंगे। तो यहाँ पे आप कर देंगे क्लिक डाउनलोड करने पे, और फिर आप आ जाएंगे इस तरीके से एक नेक्स्ट पेज पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले आधार कार्ड डालने का ऑप्शन मिल जाता है, आप आधार कार्ड से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास श्रमिक कार्ड का पंजीयन संख्या है तो आप उसको यहाँ डाल के फिर ये जो कैप्चा आपको ये कैप्चा आपको इसमें फिल कर देना है। तो चलिए मैं ये डेटा फिल कर लेता हूँ। आधार कार्ड भर लेने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा सेम इसी तरीके से फिल कर लेना है जैसे नीचे दिया हुआ है। तो कैप्चा आपको इस तरीके से फिल कर लेना है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। फिर आपको यहाँ पे सर्च पे सिंपली क्लिक कर देना है।
फिर आपके सामने इस तरीके से सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाता है और यहाँ पे आपको पूरी जानकारी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपका पंजीयन संख्या होता है और यहाँ पे आपका नाम डिटेल होता है, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर है और यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस दिया होता है। तो इस तरीके से आप इसमें चेक कर सकते हैं पूरा डेटा इसमें क्या क्या है और आप अपना श्रमिक सर्टिफिकेट इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें पंजीकरण तिथि भी दिया होता है, तो उससे अगले एक साल बाद आपको इसमें अंशदान जमा करना होता है, यानी इसका नवीनीकरण करना होता है। तो इस तरीके से आप आसानी से अपना श्रमिक कार्ड, labour card download कर सकते हैं अपने मोबाइल से और आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।